दोस्तों trs हिंदी का highlights channel TRS clips hindi में आपका स्वागत है। सीखिए, एंजॉय कीजिए। कोटा के बारे में बताइए सर। मतलब एक इमेज है कोटा का बहुत सारे लोगों के दिमाग में।
कोटा, मैं अगर मैं आपसे पूछूं तो शायद मेरी बात अजीब सी लगे, पर मेरे से कई बार लोग पूछते हैं कि आपके लिए क्या इंस्पिरेशन है, तो जैसी बात है फैमिली, कुछ लोग वो हैं, उसके साथ साथ जो सबसे बड़ी इंस्पिरेशन है वो शहर है, कोटा शहर।
क्यों?
वहाँ पे बहुत सफलता की कहानियाँ हैं हर गली में। मैं कोटा में ही पला बड़ा हूँ, आसपास बच्चे आते हैं, किराए पे रहते हैं। वहाँ पे हर साल आपको एक सफलता की कहानी है, संघर्ष से सफलता की जो कहानी है, जो जीवन में बहुत जरूरी है। क्या सफलता का पर्याय संघर्ष है? हाँ है। तो जो संघर्ष से एक सफलता की कहानी है आपको कोटा शहर में बिखरी हुई मिलेंगी फूलों की तरह।
जी।
उसकी खुशबू में वो संघर्ष और सफलता है, इसलिए वो इंस्पिरेशन का शहर है। कुछ नेगेटिव बातें भी कोटा के लिए करी जाती है, मैं एग्री करता हूं उससे। कुछ खामियां सब में हो सकती है, जैसे व्यक्ति में खामियां होती है, वैसे किसी संस्थान में भी खामियां होती है, किसी शहर में भी होती है और किसी देश में भी होती हैं। हम कोई भी परिपूर्ण नहीं हो सकता, ये हम जानते हैं। क्या हमें सुधार के लिए प्रयास करने चाहिए, वो कर रहा है शहर, बट मुझे नहीं लगता पूरे देश में छोड़िए पूरे विश्व में कोई ऐसा शहर मिल सकता है जहां का इकोसिस्टम सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई के लिए बनाओ।
ओके।
जैसे mumbai आपका शहर जो है, अगर किसी को एक्टिंग के लिए सोचना है या ऐसी जो मैं करियर बनाना है तो उसके लिए ये this is a holy holy place for him और हर, राइट?
जी।
ऐसे ही मुझे लगता है कोटा शहर में वो इकोसिस्टम है, क्योंकि वहां के हर व्यक्ति विशेष को पता है कि हमारा घर इन बच्चे जो कि अतिथि के रूप में आ रहे हैं उनकी वजह से है।
ओके। क्या होता है किसी स्टूडेंट के दिमाग में जब वो पहली बार कोटा आते हैं, अकॉर्डिंग टू यू कुछ स्विच हो जाता है?
वो सपने लेके आता है, बिल्कुल। वो और उसके मा, माताजी पिताजी दोनों।
क्योंकि स्टार्ट में हर किसी को लगता है कि हाँ मैं कर पाऊंगा।
बिल्कुल लगता है, और लगना भी चाहिए।
जी जी।
थोड़ा सा उसका वो डिप वास्तविकता का कुछ टाइम बाद आता है जब एक दो टेस्ट हो जाते हैं।
<laughs> जी।
हंसी मजाक वाली बात बताऊं तो हम क्लासेस में बच्चों को बोलते भी हैं कि इलेवंथ का बच्चा आता है, नाइन्थ का बच्चा आता है, तो सबसे पहले आके पूछता है सर आ, मैं कौन सी ब्रांच अच्छी है, आईआईटी बॉम्बे कंप्यूटर साइंस या आईआईटी कानपुर कंप्यूटर साइंस, या बोलता है कि सर मैं एम्स दिल्ली सबसे अच्छा है।
हम्म हम्म।
तो मैं उसको बोलता हूँ हैव पेशेंस, पहले दो तीन टेस्ट दे ले, फिर तुझे थोड़ा सा आईएसएम धनबाद भी अच्छा लगने लगेगा।
<laughs>
<laughs> तो क्या जोक्स अपार्ट, मतलब वो क्योंकि एक्चुअली क्या होता है कि वो मैं इसलिए इस मंच से माध्यम से बोल रहा हूँ कि it is not for demoralising students, it is for checking the ground reality. और मैं कह रहा हूँ आप ऐसा मत सोचिए आईएसएम धनबाद भी बहुत अच्छा कॉलेज है, कोई मैटर नहीं करता।
जी।
मैं फिर कह रहा हूँ आपको कि वो जो चौदह पंद्रह घंटे काम करने की प्रक्रिया है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वो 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप उसको उस प्रक्रिया को पूरी कर रहे हैं।
पता है आ, मैं एक और मुझे आपको बहुत कुछ पूछना है कोटा के बारे में पर मैं ये कहना चाहूँगा कि आपके असली करियर की परफॉर्मेंस 22-24 साल की एज के बाद स्टार्ट होती है।
बिल्कुल सही बात है।
कैवियाट इज़ डेफिनेटली अगर आप जेई एडवांस की पढ़ाई कर रहे हो तो टारगेट आईआईटी पर अगर आईआईटी नहीं मिला तो भी life बाकी है दोस्त।
हम्म।
तो
बहुत बाकी वो एक पड़ाव है बहुत छोटा सा, वहां से आपको वो जो मैं बार बार कह रहा हूं कि कर्म करो तो फल मिलता है, कर्म करना सीखना है, उस वो वो सीखने का पहला पड़ाव है।
जी। जी जी। जी।
कई बार लोग बाग बोलते हैं कि कोटा के प्रेशर, आप नीट की तैयारी में बच्चे बहुत प्रेशर लेते हैं, दो तीन तीन दिन, दो तीन बार ड्रॉप भी लेते हैं, मोशन में बहुत सारे बच्चे ऐसे आते हैं। तो मैं उनको बार बार वही कहता हूं कि ये जो ये जो अभी आप कर रहे हो ना, पेरेंट्स बोलते हैं प्रेशर दे नहीं दें, मैं कह रहा हूं ये आज नहीं लेंगे, थोड़ा सा प्रेशर तो बाद में लेना पड़ेगा, जीवन में प्रेशर तो लेना पड़ेगा, है ना।
हंड्रेड परसेंट हाँ ये ये बात
उस प्रेशर को मैनेज करने की स्किल कोटा शहर सिखाने लगता है।
हम्म हम्म हंड्रेड परसेंट
जो मैं कह रहा हूं कई लोग स्किप कर देते हैं, पेरेंट कहते हैं कि जैसे हमारे पास कई बार ग्यारहवीं बच्चा आता है तो वो बोलते हैं कि नहीं सर ये इतना नहीं, अभी थोड़े दिन बाद प्रेशर देंगे।
हम्म
मैं उनको बोलता हूँ कोई जरूरी नंबर कम आ रहे हैं, ज़्यादा आ रहे हैं, इसको यहाँ रहने दीजिए। वो जब इस प्रक्रिया को देखेगा, इस प्रेशर को, स्ट्रेस को मैनेज करने की प्रक्रिया को सीखेगा, उसमें समय लगता है।
जी।
आपने और हमने भी, आपसे भी अगर मैं पूछूं कि पहले आप जिस बात के लिए स्ट्रेस हो जाते थे, आज उस बात के लिए स्ट्रेस आप नहीं होते हैं, उसको बहुत आसानी से आप टैकल कर लेते हैं।
हम्म
वो टैकल करना तो आना चाहिए, वो कोटा शहर सिखाता है।
हम्म हम्म। मैं मानता हूं कि किसी भी इंसान की जिंदगी में दो या छह साल का एक पीरियड होता है जहां स्ट्रगल करनी ही है।
हाँ।
उस छह साल के पीरियड में से दो साल अगर आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ में बिता रहे हो तो आपके लिए अच्छी बात है।
हाँ, आप बहुत जल्दी सीख गए, क्या बात है।
हाँ मतलब फिर आपको सिर्फ शायद चार साल की स्ट्रगल करनी पड़ेगी life में, और जो आप शायद इंजीनियरिंग कॉलेज में भी कर सकते हो।
चार साल की स्ट्रगल करनी पड़ेगी। <laughs> हम्म।
पर छह साल की एक फेज खुद के लिए रखो life में कि ये छह साल ना खराब होंगे मेरे लिए, क्योंकि मैंने इलेवन ट्वेल्थ में इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करी, इंजीनियरिंग में इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करी, ट्वेंटी टू से लेकर ट्वेंटी एट मुझे बहुत ज़्यादा घिसाई करनी पड़ी।
हम्म। हम्म।
पता चला कि दुनिया की असलियत क्या है, मुझे कितना कम पता है, एंड वो कंपलसरी था मेरे लिए। ट्वेंटी एट के बाद थोड़ा सा आसान होने लगा। I don't know अगर आसान होने लगा है या उतनी ही मुश्किल है।
आपको लगने लगा है, आसान लगने लगा है।
<laughs> आसान लगने लगा जी।
मैं एक बहुत सुंदर बात आपको इसमें बोलता हूँ, जो बच्चों को हमेशा बोलते हैं, वापस इस मन से बोलता हूँ कि हम कई बार संघर्ष और दुख में अंतर नहीं कर पाते हैं। जो हमने स्ट्रगल जिसे हम बोल रहे हैं, संघर्ष है।
हम्म।
हमारे परिवार को सदस्य हमें हमें हम इसे कई बार दुख मानने लगते हैं। बारह पंद्रह घंटे काम करना पड़ा, थोड़े कम रिसोर्सेज में काम करना पड़ा, या उतनी सफलता नहीं मिली जो हमने सोची थी, उसे हम दुख मानने लगते हैं। दुख नहीं है, संघर्ष है ये, ये संघर्ष है।
हम्म।
दुख हमारे परिवार को सदस्य हमें छोड़ के चला गया, ये दुख है, इसका हमारे पास कोई इलाज नहीं है। तो पहली बात, दुख और संघर्ष में अंतर करिए। और संघर्ष को मैं तो कह रहा हूं, जीवन में अगर चाहते हैं कि कुछ वैल्यू एडिशन करें, या जब यहां से जाएं तो कुछ वैल्यू ऐड करके जाएं, तो आपको संघर्ष से प्रेम होना चाहिए।
हम्म।
जैसे आपने बोला कि पांच छह साल बाद स्ट्रगल नहीं रहती, आप आज भी उतना ही काम कर रहे हैं, पर अब जो आपको पहले बहुत टफ लगता था वो आज टफ बहुत आसान लगता है।
वीडियो से आपने कुछ सीखा ना, बाकी के वीडियोस भी देखिए, बहुत तगड़े वीडियोस होते हैं TRS clips हिंदी पर। आपको बस चैनल को एक्सप्लोर करना है, ये वाली प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपके लिए बनाई है दोस्त।